ये पहला मौका है जब प्रियंका गांधी वाड्रा किसी टीवी चैनल के न्यूज़ शो में इस तरह से आई हैं। प्रियंका जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अपने चुनावी, इतने व्यस्त चुनावी कार्यक्रम में से समय निकाला और यहाँ पर आई। अब मैं आपको आमंत्रण देती हूँ कि आप मंच पर आएँ और ये बताएँ कि यूपी की जनता आपको वोट क्यों करे।
देखिए, यूपी की जनता हमें क्यों वोट दे? क्योंकि यूपी की जनता ने जितने भी राजनीतिक दल हैं जो यूपी में हैं, उन सबको परखा है। उन्होंने जातिवाद और सांप्रदायिकता से भरी हुई राजनीति को देखा है। लेकिन आज परिस्थितियाँ क्या हैं? आज जहाँ जहाँ मैं जाती हूँ, गांव-गांव में जाती हूँ, जिस जिससे मिलती हूँ, सब बहुत ही त्रस्त हैं, परेशान हैं। क्यों? क्योंकि जो उनकी रोजी रोटी है उसी को कमाना मुश्किल हो गया है। किसान परेशान है, नौजवान परेशान है, दलित परेशान है, महिला परेशान है, महँगाई इतनी बढ़ चुकी है, एक मतलब आमदनी को महँगाई इतनी बढ़ चुकी है कि बेसिकली जीवन ही मुश्किल बन गया है। और स्थिति जब ऐसी हो जाती है कि जो राजनीति है वो एक ट्रैक पे चल रही है, वो धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर आपसे वोट मांगे जा रहे हैं। विकास की आपकी जो बात है, आपके जो मुद्दे हैं वो उठाए नहीं जा रहे हैं। आपका जीवन मुश्किल होते जा रहा है, चाहे शिक्षा हो, सेहत हो, रोजगार हो, कुछ भी हो, वो आपके लिए जो सुविधा होनी चाहिए वो पूरी सुविधा नहीं है। आपका जीवन मुश्किल हो रहा है। वहाँ राजनीतिक दल सारे इन बा, ये बातें कर रहे हैं कि किस तरह से जाति के आधार पर या धर्म के आधार पर, तो आपकी बात कौन कर रहा है? आपके जीवन को सुधारने की बात कौन कर रहा है? और क्या ये सही नहीं है कि राजनीतिक दल, राजनीतिक जो नेता हैं, उनका कुछ धर्म होता है जनता के प्रति? क्या ये सही नहीं है कि उनका धर्म यही है कि जनता की सेवा हो, कि जनता के लिए सुविधाएँ बने, कि जनता का विकास हो, कि सिर्फ उनके गिने चुने जो उद्योगपति मित्र हैं उनका विकास होना चाहिए? तो कांग्रेस पार्टी क्या कह रही है? कांग्रेस पार्टी बार-बार हर मंच से यही कह रही है कि देखिए, आपकी परिस्थितियाँ ठीक नहीं हैं, ये आप जानते हैं, हमसे अच्छी तरह जानते हैं, क्योंकि आप जी रहे हैं उन परिस्थितियों को। आप सुबह उठते हैं, रोजी रोटी कमाने की कोशिश करते हैं, हर तरह की मुश्किल आपके सामने है। लेकिन आज जो सरकार है उन समस्याओं का समाधान करने की कोशिश नहीं कर रही है। वो बड़े-बड़े विज्ञापन आपको तो दिखा तो रहे हैं, कह रहे हैं कि बहुत विकास हुआ है, हाँ थोड़ा बहुत राशन पहुंचा देते हैं, कहीं पे थोड़ी सी मदद कर लेते हैं, लेकिन आपको अपने पैरों पर खड़े करने का जो काम है उनका, वो क्यों नहीं हो रहा है? तो मैं बार-बार कहती हूँ, हर मंच से कहती हूँ कि चुनाव के समय सही चर्चा होनी चाहिए, विकास की बात होनी चाहिए, आपको कैसे आगे बढ़ाएंगे, आपको कैसे सक्षम बनाएंगे, ये बात होनी चाहिए। और कांग्रेस पार्टी लगातार ये कह रही है। इसके लिए कांग्रेस पार्टी ने कुछ घोषणा पत्र भी निकाले हैं। एक खास शक्ति विधान जो खास महिलाओं के लिए, दूसरा जो भर्ती विधान है जो युवाओं के लिए है, और जो उन्नति विधान हमने रिलीज किया है। इसमें भी हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि हम खोखले वादे नहीं कर रहे हैं। जो हम आपको बता रहे हैं वो सोच समझ के हमने पूरा खाका तैयार किया है। अगर हम कह रहे हैं कि 20 लाख हम रोजगार दिलवाएंगे, तो दूसरी पार्टियां भी कह रही हैं आप हम पे भरोसा कैसे करेंगे, क्योंकि हम आपको दिखा रहे हैं कि ये 20 लाख रोजगार आएंगे कहाँ से, हम इनको क्रिएट कैसे करेंगे, जो खाली पद है कहाँ है ये खाली पद, कैसे भरे जाएंगे। और इसके साथ साथ जो भर्ती में इतनी सारी मुश्किलें आ रही हैं कि आप परीक्षाएं देते जा रहे हैं और आपके पास समस्या ही समस्या खड़ी हो रही है, इतने नौजवान हैं जो सालों इंतजार कर रहे हैं लेकिन उनको नौकरी नहीं मिल रही, उसका समाधान क्या है? तो हमने हर चीज़ को एकदम अच्छी तरह से एग्जामिन करके उसका रिसर्च करके लिखा है। हम ऐसे ही प्रति-, ऐसी ही प्रतिज्ञाएं कर रहे हैं जिनको हम पूरा कर सकते हैं, और कई जैसे कई जगह जो प्रतिज्ञाएं हम कर रहे हैं वो हम कर भी चुके हैं पूरा। जिस तरह से छत्तीसगढ़ में हमने आवारा पशु का जो इशू उठाया है, उसके लिए एक पूरी योजना बनी है, उसके समाधान के लिए वहाँ पे बहुत कार्य किया है जो कि यहाँ नहीं है, और ये एक बहुत बड़ी समस्या है उत्तर प्रदेश में। इसी तरह से हर समस्या को लेके हमने जनता से चर्चा कर करके, हर जगह जाकर, हर ग्रुप से बात करके, हमने चर्चा करके इन घोषणा पत्रों में यही लिखा है कि हम क्या करना चाहते हैं, और आशा है कि हम, हमें आप मौका देंगे कि हम आपको करके भी दिखाएं।
एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।